नमस्कार, Bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज आश्विन कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि और सोमवार का दिन है। द्वादशी तिथि आज पूरा दिन पूरी रात पार करके देर रात एक बजकर तीस मिनट तक रहेगी। आज द्वादशी तिथि वालों का श्राद्ध है। आज दोपहर एक बजकर बावन मिनट तक परिधि योग रहेगा। साथ ही आज दोपहर तीन बजकर बावन मिनट तक पुष्य नक्षत्र रहेगा। आज सुबह आठ बजकर उनचास मिनट पर चंद्रमा और पुष्य नक्षत्र की युति होगी। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाजा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। क्या है कोरोना का भविष्य और कब निकलेगी कोरोना की वैक्सीन, आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है। और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष के गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जायद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग इक्कीस सितंबर की रात नौ बजकर सैंतालीस मिनट से अगले दिन सूर्योदय तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो आज ये योग दोपहर बाद तीन बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सत्रह अक्टूबर की सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। आज नया बिजनेस शुरू करने के लिए कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त उन्नीस अक्टूबर की सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट से आठ बजकर उनतालीस मिनट तक और सुबह दस बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर दो बजकर आठ मिनट तक रहेगा। अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सत्रह अक्टूबर की सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक और दोपहर पहले ग्यारह बजकर पाँच मिनट से ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सत्रह अक्टूबर की सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक और दोपहर पहले ग्यारह बजकर पाँच मिनट से शाम चार बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा।
आज सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सोलह अक्टूबर की रात एक बजकर एक मिनट से एक बजकर पच्चीस मिनट तक और रात एक बजकर चौवन मिनट से अगली सुबह छह बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। अगर आप कोई जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अठारह सितंबर की दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट से शाम चार बजकर छियालीस मिनट तक और शाम छह बजकर तेरह मिनट से रात ग्यारह बजकर नौ मिनट तक रहेगा। अगर आज कोई मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराना चाहते हैं तो उसके लिए आज कोई अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सोलह अक्टूबर की रात एक बजकर एक मिनट से एक बजकर पच्चीस मिनट तक और रात एक बजकर चौवन मिनट से अगली सुबह छह बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज दोपहर एक बजकर छह मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहु काल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहु काल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहु काल होगा सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट से नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। मुंबई सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से नौ बजकर तीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह सात बजकर उनतालीस मिनट से नौ बजकर बारह मिनट तक। लखनऊ सुबह सात बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर सत्तावन मिनट तक। भोपाल सुबह सात बजकर उनतालीस मिनट से नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। कोलकाता सुबह छह बजकर पचपन मिनट से आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक। अहमदाबाद सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से नौ बजकर तीस मिनट तक और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह सात बजकर तीस मिनट से नौ बजकर एक मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो दिशा है उत्तर पश्चिम और उत्तर। घर से निकलकर उत्तर पश्चिम या उत्तर दिशा में जाइए। अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही उत्तर पश्चिम या उत्तर की ओर सात कदम चलिए, फिर क्लॉकवाइज घूमकर अपने काम से चले जाइए। सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ परिणाम मिलते ही रहेंगे, यानी कि आपके तमाम काम बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे होते रहेंगे। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की।
मेष राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। किसी काम को पूरा करने में आपको भाई बहन का सपोर्ट मिलेगा। शाम को परिवार के साथ आप कुछ बेहतरीन पलों का आनंद उठाएंगे। इसके साथ ही आप खुद को एनर्जेटिक महसूस करेंगे, लेकिन ऑफिस के कार्यों को पूरा करने में थोड़ा समय लग सकता है। करियर में आपकी तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। कुछ खास जगहों पर आपकी प्रशंसा भी हो सकती है। अगर आप कोई छोटा उद्योग शुरू करने के बारे में सोचेंगे, आपको सभी कामों में सफलता प्राप्त होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज आपका दिन फेवरेबल रहेगा। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। कार्यक्षेत्र में आपको कुछ लोगों से पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। इनकम के नए रास्ते खुलेंगे। कुछ दिनों से रुका हुआ काम आज पूरा हो जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन काफी बेहतरीन रहेगा। किस्मत आप पर मेहरबान रहेगी। आपको अचानक कुछ ऐसा हासिल हो सकता है जिसकी आपको बहुत दिनों से तलाश थी। आपके बिजनेस में आज तेजी से वृद्धि होगी। कार्यक्षेत्र में लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है पांच। मिथुन राशि वालों, आज आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। ऑफिस में आपको कोई नया काम मिल सकता है जिसे पूरा करने में आप सफल भी होंगे। शाम को परिवार वालों के साथ मौज मस्ती में समय बिता सकते हैं। पारिवारिक जीवन खुशहाल बनेगा। आप माता पिता के साथ किसी धार्मिक कार्य में भी मन लगाएंगे। शिक्षण के क्षेत्र से जुड़े लोगों को तरक्की के नए अवसर मिलेंगे। कामकाजी महिलाओं का ऑफिस में दिन अच्छा रहेगा। भविष्य में सफलता आपके कदम चूमेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है तीन। कर्क राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। आपको कुछ कामों में सफलता मिल जाएगी, लेकिन आज आपको अजनबी लोगों पर भरोसा करने से बचना चाहिए। आपको अपनी योजनाओं के प्रति गोपनीयता बनाए रखने की जरूरत है। मित्रों से मिलने आप उनके घर जा सकते हैं। आपकी दोस्ती और भी अधिक मजबूत होगी। हालांकि जीवन साथी के साथ रिश्तों में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। उन्हें खुश करने के लिए कोई उपहार देना उचित रहेगा। आप किसी सामाजिक कार्य का हिस्सा बन सकते हैं। आपकी सभी समस्याओं का निवारण होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है दो। सिंह राशि वालों, आज अपनी प्रतिष्ठा में वृद्धि लाने के लिए आपको कई अवसर प्राप्त होंगे। आप अपने जीवन को और बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। घर पर कुछ मेहमान आ सकते हैं जिससे आपका मन खुश हो जाएगा। जीवन साथी के साथ तालमेल बना रहेगा। घर की सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी। जो लोग नौकरी पेशा हैं उनको थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। काम को लेकर सीनियर आपसे नाराज हो सकते हैं। वो आपसे कोई ऐसी बात कह सकते हैं जो आपको बुरी लग जाए, लेकिन आपको अपनी भावनाओं पर काबू रखने की जरूरत है। आपके साथ सब बेहतर होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है नाइन।
कन्या राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। काम के सिलसिले में की गई यात्रा आपके लिए लाभदायक रहेगी। समाज में आपका सम्मान और रुतबा बढ़ेगा। किसी रिश्तेदार के आगमन से घर में खुशी का माहौल बनेगा। पड़ोस के कुछ खास लोगों से आपकी मुलाकात हो सकती है। आपके सोचे हुए काम पूरे होंगे। अपने लक्ष्य को पूरा करने में आपको किसी दोस्त की मदद मिलेगी। जो लोग मार्केटिंग के फील्ड से जुड़े हैं उन्हें आज अच्छे क्लाइंट मिलने की संभावना है। आज के लिए आपका लकी कलर है वायलेट और लकी नंबर है सेवन। तुला राशि वालों, आज आपका झुकाव किसी नए काम की ओर हो सकता है। करियर के मामले में कुछ चीजें बेहतर होने के आसार हैं। बिजनेस में किसी नए ग्रुप से जुड़ने के बारे में विचार कर सकते हैं। हालांकि कोई भी डील करते समय आपको सोच समझ कर ही आगे बढ़ना चाहिए। घर वालों के साथ किसी बात को लेकर थोड़ा मनमुटाव हो सकता है। सेहत के प्रति आपको अपना ख्याल रखना चाहिए। बाहर का फास्ट फूड खाने से आपको बचना चाहिए। आपकी सेहत अच्छी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है पांच। वृश्चिक राशि वालों, आपको वरिष्ठ अधिकारियों से सहयोग मिल सकता है। परिवार में आपके गुणों की प्रशंसा होगी। नई तकनीक को अपनाने से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। साथ ही उत्पादन कार्य भी बढ़ सकता है। अपने पार्टनर के साथ घर पर ही डिनर करने का प्रोग्राम बनाएंगे। जो लोग संगीत या गायन के क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें किसी जगह पर परफॉर्म करने का मौका मिल सकता है। बिजनेस कर रहे लोगों को व्यापार में वृद्धि मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है स्काई ब्लू और लकी नंबर है पांच। धनु राशि वालों, आज आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपको सरकारी कामों में किसी बड़े व्यक्ति की मदद मिलेगी। आप परिवार वालों के साथ ऑनलाइन शॉपिंग करेंगे। परिवार में सबकी इच्छा पूरी करने में आप सफल रहेंगे। दोस्त आपसे किसी मामले में सलाह कर सकते हैं। आपको कुछ नए बिजनेस प्रपोजल मिल सकते हैं। लवमेट के लिए आज का दिन बढ़िया रहेगा। थोड़ी मेहनत से आपको किसी बड़े धन लाभ का अवसर प्राप्त होगा। बच्चों के प्रति आपका स्वभाव नरम बना रहेगा। पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है आठ। मकर राशि वालों, आज आपको नए लोगों से थोड़ा संभल कर रहना चाहिए। साथ ही काम में घर के बड़ों की सलाह लेना भी बेहतर होगा। पढ़ाई के प्रति आपकी एकाग्रता में कुछ कमी आ सकती है। आपको अपना ध्यान भटकाने से बचना चाहिए। आपकी जिंदगी में कुछ बदलाव आ सकते हैं। आपको बिजनेस में विरोधियों से बचकर रहना चाहिए। खुद को फिट रखने के लिए आपको योग जरूर करना चाहिए। आपके साथ सब अच्छा होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है एक। कुंभ राशि वालों, आज नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में सफलता हासिल होगी। व्यापारियों को आय के नए स्रोत मिलेंगे। ऑफिस में आपको सबका सहयोग मिलेगा। कोई काम मन मुताबिक पूरा होने पर जीवन साथी आपसे खुश होंगे। आज आप खुद को तरोताजा महसूस करेंगे। अपना ध्यान किसी सोशल वर्क में लगा सकते हैं। आपको नए कॉन्टैक्ट से फायदा होगा। कुछ लोगों को आपकी उदारता पसंद आ सकती है। आपकी आमदनी में वृद्धि होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है आठ।
मीन राशि वाले छात्रों के लिए आज का दिन अनुकूल रहने वाला है। साइंस से जुड़े छात्रों के लिए आज का दिन खास तौर पर फायदेमंद रहेगा। आपका कोई रिसर्च वर्क पूरा हो सकता है। माता पिता के साथ आपके बेहतर संबंध स्थापित होंगे। जॉब के मामले में कोई बड़ा ऑफर मिलने से आपको धन लाभ हो सकता है। आप परिवार वालों के साथ मनोरंजन के लिए कोई फनी मूवी देखने का प्लान बना सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लोग के लोगों के लिए आज का दिन बढ़िया है। परिवार वालों के साथ आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है सी ग्रीन और लकी नंबर है दो। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज बहन का आशीर्वाद लें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज घर में किसी सुगंध का प्रयोग करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों किसी फैमिली मेंबर की मदद से आपके काम बनेंगे, साथ ही कॉन्फिडेंस भी बना रहेगा। मूलांक दो, आपके मन में नए नए विचार आएंगे, इन विचारों से आपको कोई बड़ा फायदा होगा। मूलांक तीन, कोई जरूरी काम निपटाने में सफल होंगे जिससे आप पूरा दिन खुश रहेंगे। मूलांक चार, आपका मन कुछ नया काम करने में लगेगा। घर की साफ सफाई का भी पूरा ध्यान रखेंगे। मूलांक पांच, अपने गुस्से पर कंट्रोल रखें वरना लोग आपका फायदा उठा सकते हैं। मूलांक छह, रोजगार के मामले में किसी से सलाह मिलेगी जिससे आपको रोजगार पाने का मौका मिलेगा। मूलांक सात, स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रहेगा, शाम को थोड़ी थकावट हो सकती है। मूलांक आठ, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा, आपके अधूरे कार्य पूरे होंगे। मूलांक नौ, कोई नई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो अच्छा मुहूर्त देखकर ही खरीदें। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे स्टडी रूम में पोस्टर आदि लगाने के बारे में। कहते हैं आंखों के सामने जो दिखाई देता है वही दिमाग में बार बार घूमता रहता है और किसी चीज को याद करने का सबसे बेहतरीन तरीका है तस्वीरें। अगर आप एक ही तस्वीर को बार बार देखेंगे तो आपको बहुत जल्दी उसमें दी हुई चीजें याद हो जाएंगी। अतः बच्चों के स्टडी रूम में भी कुछ अच्छी तस्वीरें जरूर लगानी चाहिए। स्टडी रूम में बच्चों की लड़ाई से रिलेटेड, बच्चों की पढ़ाई से रिलेटेड, not लड़ाई, लड़ाई से रिलेटेड कोई चीज वहां नहीं होनी चाहिए, घर में ही नहीं होनी चाहिए। बच्चों की स्टडी से रिलेटेड चार्ट्स, पॉजिटिव थॉट, सफल लोगों की तस्वीरें, उगते हुए सूरज की तस्वीर, दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर, पेड़ पौधे या चहचहाती हुई चिड़ियों की तस्वीर लगानी चाहिए। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज आश्विन कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि और सोमवार का दिन है। द्वादशी तिथि आज पूरा दिन पूरी रात पार करके देर रात एक बजकर तीस मिनट तक रहेगी।
आज द्वादशी तिथि वालों का श्राद्ध है। जिनका स्वर्गवास किसी भी महीने के कृष्ण या शुक्ल पक्ष की द्वादशी को हुआ हो, उनका श्राद्ध आज ही किया जाएगा। साथ ही जिन लोगों ने स्वर्गवास से पहले संन्यास ले रखा हो, उन लोगों का श्राद्ध भी आज ही किया जाएगा। कहते हैं इस दिन श्राद्ध करने वाले के घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होती। तो ये थी चर्चा द्वादशी श्राद्ध की। और अब बात करेंगे योग और नक्षत्र की। आज दोपहर एक बजकर बावन मिनट तक परिध योग रहेगा। इस योग में शत्रु के विरुद्ध किए गए कार्य में सफलता मिलती है, अर्थात शत्रु पर विजय अवश्य मिलती है। साथ ही आज दोपहर तीन बजकर बावन मिनट तक पुष्य नक्षत्र रहेगा। पुष्य नक्षत्र सत्ताईस नक्षत्रों में आठवां नक्षत्र है। साथ ही पुष्य नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह गाय के थन को माना जाता है। इसका संबंध पीपल के पेड़ से बताया गया है। अतः आज के दिन शनिदेव के साथ साथ पीपल के पेड़ की भी आपको उपासना करनी चाहिए। इस नक्षत्र में जन्मे लोगों को पीपल के पेड़ को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। और अब बात करेंगे आज नक, के नक्षत्र और श्राद्ध की। जैसा कि हमने आपको बताया, द्वादशी श्राद्ध के साथ ही आज पुष्य नक्षत्र भी है और गरुड़ पुराण के अनुसार अपने पूर्वज की स्वर्गवास तिथि के अनुसार आज पुष्य नक्षत्र में भी श्राद्ध करके आप लाभ उठा सकते हैं। बता दें कि पुष्य नक्षत्र में श्राद्ध करने वाले व्यक्ति को लंबी आयु का वरदान मिलता है। इसके अलावा आज पुष्य नक्षत्र में आपको पीपल का पेड़ जरूर लगाना चाहिए, उसकी देखभाल करनी चाहिए, उसके आगे हाथ जोड़कर प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि पुष्य नक्षत्र का संबंध पीपल के पेड़ से है और ये इकलौता पेड़ है जो चौबीस घंटे ऑक्सीजन देता है। और जिस नक्षत्र का जिस पेड़ पौधे से संबंध होता है, श्राद्ध के दौरान उस नक्षत्र से संबंधित पेड़ पौधे की उपासना की बात कही गई है। तो ये थी चर्चा आज के नक्षत्र श्राद्ध की। और बात अब बात आज पड़ने वाली चंद्रपुष्य युति के बारे में। आज सुबह आठ बजकर उनचास मिनट पर चंद्रमा और पुष्य नक्षत्र की युति होगी। चंद्रमा और पुष्य नक्षत्र की ये युति बड़ी ही शुभ है। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से आठवां नक्षत्र पुष्य है। शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। इस नक्षत्र के दौरान शुभ कार्य करने से सफलता मिलती है। साथ ही इस नक्षत्र में सोने चांदी आदि सामान की खरीदारी करना बड़ा ही शुभ माना जाता है। पुष्य नक्षत्र ऊर्जा और शक्ति प्रदान करने वाला है। इसे शुभ, सुंदर और सुख संपदा देने वाला माना गया है। इस नक्षत्र को धन आदि के कार्यों के लिए भी अच्छा माना जाता है। पुष्य शब्द का अर्थ होता है पोषण करने वाला। साथ ही इस नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह गाय के थन को माना जाता है। जिस प्रकार गाय का दूध पीना स्वास्थ्य के पोषण के लिए लाभकारी होता है, उसी प्रकार पुष्य नक्षत्र भी व्यक्ति के जीवन को पोषित करता है। अतः इस नक्षत्र में भी जो भी कार्य या उपाय किए जाएं वो फलते फूलते जरूर हैं। इसके अलावा चंद्रमा की बात करें तो वैदिक ज्योतिष में चंद्रमा नौ ग्रहों के क्रम में सूर्य के बाद दूसरा ग्रह है।
वैदिक ज्योतिष में यह मन, माता, मानसिक स्थिति, मनोबल, द्रव्य वस्तुओं, द्रव वस्तुओं जो लिक्विड फॉर्म में चीजें हैं, सुख, शांति, धन संपत्ति, बाईं आंख, छाती आदि का कारक होता है। चंद्रमा राशियों में कर्क राशि का स्वामी और नक्षत्रों में रोहिणी, हस्त और श्रवण नक्षत्र का स्वामी है। चंद्रमा को मन का कारक माना जाता है। चंद्रमा के प्रभाव से ही जातक का मन विचलित या स्थिर होता है। कहते हैं मन यदि नियंत्रण में हो तो सब कुछ आसानी से हो जाता है। तो आज चंद्रमा के पुष्य नक्षत्र में होने से व्यक्ति धार्मिक, लौकिक, परंपरावादी, मददगार, मेधावी, आध्यात्मिक, आत्मनिर्भर, धन से परिपूर्ण, शांतिप्रिय और अच्छा राजनीतिज्ञ होता है। लेकिन माता के साथ रिश्तों में थोड़ी उलझनें बनी रहती हैं। आज के दिन पुष्य नक्षत्र में चंद्रमा की युति से आपको और भी शुभ फल प्राप्त होंगे। तो ये थी चंद्रमा पुष्य नक्षत्र से जुड़ी कुछ खास बातें। और अब बात करेंगे चंद्र पुष्य युति के दौरान कौन से उपाय करने चाहिए। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात बता दूं कि आज की ग्रह और नक्षत्र की स्थिति के अनुसार सभी लोग ये उपाय करके लाभ उठा सकते हैं। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं आज के दिन किए जाने वाले खास उपायों की। अगर आप कपड़ों का व्यापार करते हैं और अपने व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं तो आज एक सफेद कपड़े में थोड़े से चावल बांधकर मंदिर में दान करना चाहिए। अगर आपके परिवार में सब लोग छोटी छोटी बातों को लेकर जल्दी परेशान हो जाते हैं और एक दूसरे की बातों पर ज्यादा गौर नहीं करते तो आज आपको चंद्रदेव के इस खास मंत्र का एक सौ आठ बार जप करना चाहिए। मंत्र है सोम सोमाय नमः। अगर आप अपने जीवन में गति बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको सफेद घोड़े को चने खिलाने चाहिए। अगर सफेद घोड़ा न मिले तो किसी भी घोड़े को चने खिला सकते हैं। अगर आपके दाम्पत्य संबंधों में किसी न किसी बात को लेकर तनाव बना रहता है तो आज आपको चांदी का चंद्रमा धारण करना चाहिए। अगर संभव हो तो अपने जीवन साथी को भी धारण करवाएं। अगर आप चाहते हैं कि घर परिवार और आसपास के सब लोग आपके कार्यों में मददगार साबित हों तो आज आपको अपनी माँ या मौसी को सफेद रंग का तौलिया भेंट करना चाहिए और उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। अगर आप अपना स्वास्थ्य बेहतर बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गाय माता का आशीर्वाद लेना चाहिए और रोटी पर दूध या चावल से बनी खीर रखकर गाय को खिलानी चाहिए। अगर आपका मूड कुछ उखड़ा उखड़ा सा रहता है, आप मानसिक रूप से परेशान रहते हैं तो आज के दिन आपको दो मुखी रुद्राक्ष लेकर धागे में पिरोकर गले में धारण करना चाहिए। अगर आप माता के साथ अपने संबंधों को ठीक बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको अपनी माता के हाथ से दूध का पैकेट स्पर्श करवाकर मंदिर में दान करना चाहिए। अगर आप अपने अंदर आध्यात्मिक शक्तियों को बढ़ाना चाहते हैं तो आज आपको चंद्रदेव के इस मंत्र का पांच माला यानी पांच सौ चालीस बार जप करना चाहिए। मंत्र भी मंत्र इस तरह है, ओम शांग शींग शौंग सा चंद्रमसे नमः।
और अगर आप आत्मनिर्भर बने रहना चाहते हैं तो आज आपको एक मिट्टी के घड़े में पानी भरकर और उसमें एक चुटकी चावल डालकर किसी मंदिर या धार्मिक स्थल पर दान करना चाहिए। अगर आप अपने धन आगमन के क्षेत्र में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज शुभ चंद्र पुष्य युति में आपको तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। और अगर आप अपने जीवन साथी में के धार्मिक धार्मिक कार्यों के प्रति रुचि को बढ़ाना चाहते हैं कि जीवन साथी के अंदर धर्म के प्रति रुचि बढ़े, तो आज आपको किसी धार्मिक स्थल पर रुई की बत्ती का दान करना चाहिए। बेहतर होगा कि आप खुद अपने हाथों से रुई की बत्ती बनाकर उसे अपने जीवन साथी के हाथों से स्पर्श कराकर दान करें। तो ये थी चर्चा आज द्वादशी श्राद्ध और चंद्रपुष्य युति के बारे में। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर लाभ जरूर उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, बिजनेस के बारे में आपको कोई अच्छी राय मिलेगी जिससे बिजनेस में बढ़ोतरी होगी। बी, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से राहत मिलेगी। सी, आपको अचानक कोई शुभ समाचार मिलेगा जिससे आपको बहुत खुशी होगी। डी, महिलाओं के लिए आज का दिन अच्छा है, आपके सारे काम जल्दी पूरे होंगे। ई, बदलते समय को महसूस करेंगे और अपने काम को आसानी से पूरा कर लेंगे। एफ, आगे बढ़ने के नए मौके मिलेंगे और करियर में आपको सफलता मिलेगी। जी, आज आपके बिगड़े हुए काम बन जाएंगे जिससे आपकी टेंशन दूर होगी। एच, आपके लिए आज का दिन बढ़िया रहेगा, आपको अपने सभी कामों में सफलता प्राप्त होगी। आई, किसी दोस्त से मुलाकात होगी, उसके साथ आप खूब सारी बातें करेंगे। जे, छात्रों के लिए दिन बेहतर रहेगा, आपका ध्यान पढ़ाई पर केंद्रित रहेगा। के, किसी जरूरी काम के पूरा हो जाने पर आज आप राहत की सांस लेंगे। एल, आपके कुछ कामों में आज रुकावट आ सकती है जिससे आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। एम, किसी रुके हुए काम को दोबारा शुरू करने के लिए आप कोई नया प्लान बना सकते हैं। एन, आपको दूसरे लोगों की मदद करने का मौका मिलेगा, साथ ही आपका भी भला होगा। ओ, आज का दिन उत्तम रहेगा, आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। पी, किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा करने से आज आपको बचना चाहिए। क्यू, किसी भी चीज का फैसला लेने से पहले आपको अच्छी तरह से सोच विचार कर लेना चाहिए। आर, आज के दिन किसी कन्या के पैर छूकर आशीर्वाद लें, आपके सारे काम पूरे होंगे। एस, जो लोग खेलकूद में रुचि रखते हैं आज उन्हें किसी फेमस एकेडमी से जुड़ने का मौका मिलेगा। टी, अविवाहितों के लिए आज का दिन शानदार रहेगा, आपको शादी का प्रस्ताव मिल सकता है। यू, आज दूसरों के साथ कोई महत्वपूर्ण बातें शेयर ना करें क्योंकि लोग इसका गलत फायदा उठा सकते हैं। वी, आज ऑफिस के बाद शाम को घर लौटते समय दोस्तों से किसी बात का मनमुटाव हो सकता है। डब्ल्यू, आपका रुका हुआ पैसा आज वापस मिलने का योग बन रहा है। एक्स, व्यवसाय करने वाले आज अपने बिजनेस में कुछ नयापन लाने की योजना बनाएंगे। वाई, आपको दूसरे लोगों से कुछ अच्छा सीखने का मौका मिलेगा, यह मौका आपको गंवाना नहीं चाहिए। जेड, स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बेस्ट है। करियर में थोड़ी सी मेहनत से आपको लक्ष्य की प्राप्ति होगी। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं लोहारगल सूर्यकुंड के दर्शन। लोहारगल सूर्यकुंड राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। अरावली पर्वत श्रृंखला पर सीकर से लगभग पैंतीस किलोमीटर दूर। ये स्थान श्राद्ध कर्म और पिंडदान के लिए विशेष महत्व रखता है। लोहारगल का अर्थ है जहां लोहा गल जाए। ऐसी मान्यता है कि इस स्थान पर महाभारत युद्ध के पश्चात पांडवों ने स्नान किया था और यहाँ उनके सभी शस्त्र गल गए थे। ऐसी भी मान्यता है कि इसी स्थान पर भगवान परशुराम ने क्षत्रियों के वध का पश्चाताप किया था। इस स्थान पर परशुराम मंदिर, पांडव मंदिर और एक सूर्य मंदिर भी बने हुए हैं। लोग दूर दूर से लोहारगल तीर्थ में अपने परिजनों का श्राद्ध और पिंडदान करने आते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए इस पवित्र लोहारगल सूर्यकुंड के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे गेहुआ व सांवले रंग के गाल वाले लोगों के बारे में। अधिकतर लोगों के गाल गेहुआ या सांवले रंग के देखने को मिलते हैं। गेहुआ रंग के गाल वाले लोगों का मानसिक विकास सामान्य होता है। कुछ कुछ लोग एक्स्ट्राऑर्डिनरी भी होते हैं जिनका सिक्स सेंस दूसरों से बहुत अच्छा होता है। विपरीत परिस्थितियों में ये लोग अपने आप को आसानी से उनके उसके अनुसार ढाल लेते हैं और मजबूती से उनका सामना करते हैं। ये बहुत ही मेहनती और अपने लक्ष्य पर डटे रहने वाले लोग हैं। अपनी मेहनत और लगन के बल पर ही इन्हें कई उपलब्धियां हासिल होती हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से इनकी सेहत भी अच्छी रहती है। मौसम में बदलाव होने से भले ही सर्दी खांसी से परेशान रहे, बाकी तो इनकी सेहत ठीक ही रहती है। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज चौदह सितंबर को शुद्ध आश्विन कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है। द्वादशी तिथि में पूतिका यानी पोई का साग नहीं खाना चाहिए। पोई एक सदाबहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। द्वादशी तिथि आज रात एक बजकर तीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद त्रयोदशी तिथि लग जाएगी जो कि कल रात ग्यारह बजे तक रहेगी। त्रयोदशी तिथि में बैंगन का सेवन करना निषिद्ध है। यह आपकी संतान के लिए हानिकारक हो सकता है। अतः आज रात एक बजकर तीस मिनट तक आपको पुतिका यानी पोई के साग का सेवन अवॉइड करना चाहिए, जबकि उसके बाद कल रात ग्यारह बजे तक आपको बैंगन का सेवन करने से बचना चाहिए। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल की शुभ दिशा क्या है।
तो कल की शुभ दिशा है उत्तर और उत्तर पूर्व। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ ह्रीं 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 फट फट ठा ठा एहि एहि रुद्र आज्ञापयति स्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ the day का। आज थोड़ी देर मेडिटेशन करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें zero one two four four seven two one zero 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 और double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।